वन एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 17 है और ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो इसमें कह रहा है take the correct answer and justify in triangle ABC. तो इसमें मैं ट्रायंगल एबीसी कह रहा था, तो मैंने रैंडमली कोई ट्रायंगल एबीसी बना लिया। तो इसमें कह रहा है A B equal six root three, A B का जो वैल्यू है वो है सिक्स रूट थ्री, ठीक है, और A C equal twelve centimetre, A C जो है ये ट्वेल्व सेंटीमीटर है और उसका बी सी जो है वो सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक है। यहाँ तक तो हो गया। एंड इसमें जस्टिफाई करने के लिए कह रहा है जो द एंगल बी इज, इसमें एंगल बी का वैल्यू पूछ रहा है जो कितना है, ये बी का जो वैल्यू है ये कितना होगा, ठीक है। तो देखो इसको मैं बताता हूँ आपको। ये सबसे पहले ये कौन सा ट्रायंगल होता है, मतलब बाय एंगल के अकॉर्डिंग, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बता रखा है जो एंगल के अकॉर्डिंग जो ट्रायंगल होता है वो तीन तरीके का होता है, है ना। राइट एंगल ट्रायंगल होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल जिसके तीनों साइड इक्वल होते हैं, उसके तीनों एंगल जो है वो 60 डिग्री का होता है। मैंने आपको इंट्रोडक्शन की वीडियो में बता रखा है। जो ट्रायंगल होता है वो थ्री टाइप्स का होता है एंगल के बेसिस पर, है ना। जो मैं यहाँ पर एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। देखो टाइप्स ऑफ ट्रायंगल मतलब एंगल के अकॉर्डिंग, देखो चाहे तो एक्यूट एंगल ये होता है, एक्यूट एंगल ट्रायंगल होता है जिसमें तीनों एंगल जो है 90 डिग्री से छोटा होता है। एक राइट एंगल होता है जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होता है, राइट एंगल ट्रायंगल। एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल होता है जो, जिसका एक कोण जो है वो 90 डिग्री से बड़ा होता है, 90 डिग्री से बड़ा है 122। तो इसमें से, इसमें ये तीनों में से ही कोई एक होगा। और इसमें हम बाय एंगल के अकॉर्डिंग क्यों लेंगे, क्योंकि यहाँ पर बी is पूछ रहा है, मतलब बी का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा वो पूछ रहा है। तो इसीलिए इसमें ट्रायंगल के अकॉर्डिंग ये तीन तरह का ही ट्रायंगल हो सकता है, चाहे तो ऑब्ट्यूज एंगल, एक्यूट एंगल या फिर राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। तो सबसे पहले हम राइट एंगल ट्रायंगल देख लेते हैं। तो राइट एंगल ट्रायंगल कैसे होगा, जब इसमें Pythagoras Theorem जो है वो अप्लाई हो जाएगा। इसमें सबसे पहले लिख दो जो गिवन क्या क्या दिया हुआ है। गिवन है जो ए बी है वो है सिक्स रूट थ्री सेंटीमीटर और जो ए सी है वो है ट्वेल्व सेंटीमीटर और बी सी जो है वो है सिक्स सेंटीमीटर। तो Pythagoras Theorem क्या कहती है, जो ए सी का, इसमें से चलो मैं ए सी नहीं, देखो इसमें जो बड़ा साइड होगा वो हाइपोटेनस हम लेट करेंगे। तो इसमें देखो ये छह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर और छह रूट तीन। तो इसमें मैं क्या करूंगा, एसी को ये बड़ा है तो इसे मैं हाइपोटेनस मानूंगा। तो सबसे पहले मैं निकाल लेता हूं एसी का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर, कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद मैं निकाल लूंगा ए बी का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर निकालूंगा, ठीक है। तो नहीं तो मैं सिर्फ ए बी का ही स्क्वायर निकाल सकता हूँ, अगर ये कंडीशन फॉलो कर जाएगा तो मैं निकाल लेता हूँ, डायरेक्ट ये निकालता हूँ। देखो ए बी का स्क्वायर तो ये आ जाएगा सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस बी सी का स्क्वायर, तो बी सी है सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। मैं ये कंडीशन को ही निकाल देता हूँ। तो ये देखो इसका मतलब ये हुआ ये जो स्क्वायर है ये सिक्स पे भी है और रूट थ्री पे भी है, तो सिक्स का स्क्वायर यानी कि थर्टी सिक्स हो जाएगा और मल्टीप्लाई में रूट थ्री पे भी अगर स्क्वायर होगा तो ये सिर्फ और सिर्फ थ्री होगा, क्योंकि root three into root three three होता है। तो ये इसको अगर आप, अ, सॉल्व करोगे तो इतना आएगा, और ये प्लस सिक्स का स्क्वायर यानी कि थर्टी सिक्स। अब इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा, तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन, वन कैरी करा, थ्री थ्री ज़ा नाइन और one ten, one zero eight plus thirty six, ठीक है। इन दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो ये कितना आ जाएगा, एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, वन कैरी करा, थ्री और वन फोर और वन, इतना सेंटीमीटर। तो देखो ध्यान से देखो, यहां पर लिखो ये हेंस एसी का square equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ये कंडीशन को जो है ये फॉलो कर गया, क्योंकि एसी का स्क्वायर जो है, एसी का स्क्वायर वो भी 144 आया था और ये भी 144 आया था, तो यानी कि ये Pythagoras Theorem जो है ये अप्ली-, अप्लीकेबल है, है ना। In triangle ABC the Pythagoras theorem is applicable, applicable then angle B equal क्या हो जाएगा। देखो यहां पर Pythagoras Theorem अगर अप्लीकेबल है और एसी जो है ये हाइपोटेनस है, ये जो एसी है हाइपोटेनस है, तो हाइपोटेनस का जो सामने वाला एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, ये आपने पढ़ा होगा। यहाँ पर जो होगा ये 90 डिग्री हो जाएगा, तो मतलब ये एंगल बी का वैल्यू कितना आ गया 90 डिग्री। देखो जो 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है वो हाइपोटेनस होता है और हाइपोटेनस के सामने वाला जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, तो यानी कि एंगल बी है हाइपोटेनस के सा-, सामने में, तो बी का वैल्यू कितना आ गया 90 डिग्री आ गया, तो बी इक्वल कितना आ गया 90 डिग्री। तो कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट हुआ, ऑप्शन, ऑप्शन सी, तो सी इज करेक्ट आंसर, तो सी हो गया करेक्ट आंसर, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन था, अ, क्वेश्चन था ये इस पूरे चैप्टर का, तो I hope आपको ये इजीली समझ में आ गया होगा। ये तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था, ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, तो, अ, आप इसे फिर भी देख लेना, समझ लेना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ।